मिलॉर्ड, आज हमारी अदालत में मौजूद हैं पाकिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति जनरल तबरेज मुशर्रफ जी।
आदाब।
आप पर सबसे पहला इल्जाम यह है कि आपने वीजा ना मिलने पर हिंदुस्तान पर आरोप लगा दिया, ऐसा क्यों?
जनाब वकील साहब, हिंदुस्तान पे इल्जामात लगाना हमारी शुरू से आदत, इसका वीजा से कतई ताल्लुक नहीं।
देखिए, आप पर यह भी इल्जाम है कि वीजा ना मिलने पर आपको बुरा लगा।
जनाब, आपने बड़ा अजीब सा सवालात किया है।
हाँ, मुझे भी ऐसा ही लग रहा है।
भाई, मैं पहली बार कोई काम कानूनन करने जा रहा था तो बुरा लगना तो लाजमी है।
हम्म, देखिए, आप पर यह भी इल्जाम है कि वीजा रिजेक्ट होने के बाद भी आप हिंदुस्तान में आने की बात कर रहे हैं, ऐसा क्यों?
जनाब वकील साहब, मुझे पूरा यकीन है कि आप मजाक कर रहे हैं। हमारे पास और भी रास्ते हैं, बांग्लादेश का रास्ता है, नेपाल का रास्ता है। आप क्या समझते हैं हमें इंडिया आने के लिए वीजे की जरूरत है? आदाब।